हेलो फ्रेंड्स वेल्कम तू दे चैनल आज की वीडियो में हम फैमिली पोईसी के बारे में बात करने वाले हैं सो लेट स्टार्ट अब फैमिली पोईसी भी एक न्यूली अड़िट फैमिली है मॉर्फोलोजी इन फ्लावरिंग प्लांट नए से लिबस के अकॉर्डिंग एक सबसे पहला पॉइंट फैमिली पोईसी इस ओल्सो नोन अस ग्रामिनी फैमिली अब इसके बेसिक पॉइंट से बेसिक फीचर्स हम लोग स्टार्ट करते हैं एक सबसे इंपॉइंट कि यह एक मोनो कॉर्ट लिडिनस फैमिली है ठीक है ना यह एक मोनो कॉर्ट लिडिनस यह एक मोनो कॉर्ट लिडिनस फैमिली है उसके अलावा यहां पर हमारे पास ट्राइमेरिस फ्लावर्स पाए जाते हैं है कि ट्रायमेरस फ्लावर्स हिस इस फैनली के मेंबर्स के अंदर पाएजाते हैं ट्रैमेरस फ्लावर्स बैसे इसके लाभा अगर हम इस फैनली कि इन अथे स Streamर के बाद करें हैं की इन फैनलॉसेंस में कैसा टाइक का है तो let me tell you inflorescence यहाँ पर जो है वो spike of spikelets के नाम से जाना जाता है यहाँ पर जो हमारे पास inflorescence है वो है spike of spikelets form में लिख सकते हैं spike of spikelets और basically यह spike of spikelets नाम जो है वो basically हम लोग वीट के लिए ज्यादा अच्छे से यूज कर सकते हैं एक्जामपर के तौर पे spike of spikelets wheat के लिए ज्यादा अच्छे से हम यूज कर सकते हैं उसके अलावा जो मेज होता है wheat के लिए हम लोग spike of spikelets नाम देते हैं और एक चोटा सा स्टार मार्क करके let me tell you एक पॉइंट कि स्पैडिक्स टर्म यूज करते हैं इन फ्लॉरसेंस में स्पैडिक्स टर्म जो है वो यूज किया जाता है मेज के लिए यानि कि spike of spikelets term यूज किया जाएगा wheat के लिए जबकि स्पैडिक्स टर्म यूज किया जाएगा मेज के लिए moving to the next point हमारे पास यहाँ पर जो stem है वो calm type का है calm type of stem यहाँ पर पाया जाता है उसके अलावा हम कह सकते हैं यहाँ पर जो leaf base होगा वो sheathing type of है sheathing type of leaf base sheathing type of leaf base sheathing type of leaf base हम लिख सकते हैं उसके अलावा यहाँ पर जो stigma होता है वो feathery होता है feathery stigma is found यह इसके कुछ special या फिर key features हम कह सकते हैं feathery stigma पाया जाता है उसके अलावा यहाँ जो stamen है वो versatile है versatile stamen is found versatile stamen is found एक point यह हम लिख सकते है versatile stamen is found उसके अलावा यहाँ पर जो placentation होगा basically वो basal type का है यानि कि basal placentation is found basal placentation is found हम लोग कह सकते हैं यहाँ पर basal presentation पाया जाएगा उसके लावा मैं अगर fruit इस family में पाया जाता है और karyopsis में भी karyopsis के अंदर basically एक feature है let me tell you यहाँ karyopsis के लिए bracket में भी एक point लिख सकते है कि जो pericarp होता है karyopsis fruit के अंदर actually जो pericarp होता है वो fused रहता है pericarp remains fused या फिर परicarp is fused with the seed coat जो seed coat होती है उसके साथ pericarp fused रहता है इसके fruit में इसलिए इसके fruit को हम karyopsis नाम से भी जानते है right अगले कुछ points अगर हम discuss करें तो हमारे पास आएगा कि यहाँ पर हमारे पास जो venation मिलती है जो leaves के अंदर venation होती है वो parallel type of venation पाई जाती है यानि कि parallel venation is found अब यहाँ पर parallel venation क्यों आएं क्योंकि हम अच्छे से जानते हैं जित्ती भी monocot families होती है जित्ती भी monocotylidonus families होती है उनके अंदर parallel venation पाई जाती है जबकि जो dicotylidonus families होती है उनके अंदर reticulate venation पाई जाती है because यह हमारी जो family है family gramini यह एक monocotylidonus family है इसके कारण यहाँ पर parallel venation पाई जाएगी उसके अलावा अब एक और important या फिर मैं इसको key feature कहूंगा इस family का इसलिए मैंने एक star mark भी कर दिया है हम इसको key feature कह सकते हैं basically इस family का की the presence of ludicules presence of ludicules और यह मैं कह सकता हूं कि यह special feature है यह distinguishing character है family gramini का और यह ludicules होते क्या है यह reduced यह ludicules है क्या let me just define it it is basically reduced reduced membranous teples यानि complete नहीं reduced teples will be reduced reduced membranous teples reduced membranous teples are basically called as ludicules right यह feature आप दियान रखें उसके लावा अब एक और important feature let me tell you यह family economically सबसे ज्यादा important family consider करी जाती है या मानी जाती है इसलिए हम लिख सकते हैं economically not ecologically economically economic value के तौर पे economically it is the most important family it is the most important family economically it is the most important family यह कह सकता हूं मैं उसके लावा अब हम फटाफट से floral formula और लिख देते हैं हमारी family Gramini का floral formula लिख देते हैं floral formula में इस फ्लोरल फॉर्मला इस फैमिली का काफी सिंपल सा है ब्रैक्ट्स प्रिजंट है इसले बी-ार क्योंकि यह फैमिली भी हमारी बाइसेक्शल तर मेल और फिमेल दूनों का साइन परियांथ टर्म यूज करते हैं इसमें परियांथ जहें टू हैं फ्री हैं chwuzed नहीं है onrocium की बात करें तो a androcium और यहां पर हम लुख सकते हैं three और वो भी free gynossium ovary superior तो g के नीचे underline और one free ही है तो यह हम इसका family Gramini का या' family poesy का यह हम लिख सकते हैं इसका floral formula floral formula के बाद यह जित्ते भी हमने characters यह जित्ते भी हमने features अभी discuss करें उन सब वो सब features या characters के particular examples के उपर valid होते हैं अभी यह भी देख डालते हैं मतलब कौन से कौन से examples हैं हमारे पास जो family gramini या family poesy comprise करती है तो let me write all of these such as your wheat wheat हो सकता है wheat के लावा maize हो सकता है maize हो सकता है wheat, maize rice हो सकता है barley हो सकता है या फिर sugar cane भी हो सकता है sugar cane भी हो सकता है या फिर हम bamboo भी लिख सकते हैं bamboo भी लिख सकते हैं या फिर grass भी लिख सकते हैं और एक और important example sorghum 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 क्या है sorghum basically कुछ नहीं millet है millet का ही English name sorghum उसके अलावा एक और example हमारे पास आता है that is your penny setum penny setum या फिर इसको हम pearl millet भी बोल सकते हैं penny setum और यह penny setum pearl millet का ही नाम है pearl millet यह कुछ examples थे हमारे पास जो family gramini या family poesy हिये थे अगली वीडियो में हम दूसरी family के बारे में बात करेंगे thank you द्री में हमारे ट Thai जएएएएएषब me ुएएएएएएएपार यह करेंगे यहौまで अपमें हम